नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Shaksiyat, जिसमें हम आपको रूबरू करवाते हैं खास Shaksiyat से जो कि देश और प्रदेश से जुड़ी होती हैं, जो कि आपकी रोल मॉडल भी होती हैं। ऐसे लोग जिन्हें देखकर सुनकर आप अपने जीवन में प्रेरणा पाते हैं। और ऐसी ही एक Shaksiyat से हम आपको रूबरू करवाएंगे, जिसमें आज हम आपको रूबरू करवाएंगे बीजेपी के वरिष्ठ नेता और इस वक्त केंद्रीय कृषि, खाद्य एवं सार्वजनिक विपणन विभाग में स्वतंत्र निर्देशक दिनेश दुबे जी से। दिनेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में। आज हम अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से जनता के बीच आपके जीवन से जुड़ी कुछ सुनी कुछ अनसुनी बातें जनता तक पहुंचाएंगे। तो जैसा कि आपने अपने छात्र जीवन से शुरुआत करी है राजनीति की और आज इस शिखर पे है कि रोल मॉडल बन चुके हैं आप कई लोगों के, तो कैसा रहा आपका ये सफर? जिस तरह से आपने अपनी राजनीति की शुरुआत करी है उसमें सबसे पहले आपकी प्रेरणा स्रोत कौन रहा है?
प्राइम टीवी के सभी पत्रकार बंधुओं को मैं इस Shaksiyat कार्यक्रम में बुलाने के लिए धन्यवाद दे रहा हूं। और Shaksiyat कार्यक्रम जैसा प्राइम टीवी ने आयोजन किया है, मुझे लगता है इससे एक समाज में अच्छा संदेश जाएगा। राजनीतिक शुरुआत मेरी राम मंदिर आंदोलन आंदोलन से हुई। हमारे पिताजी जनसंघ में जिलाध्यक्ष थे। मैंने उनसे प्रेरणा लेकर के और अटल जी के प्रति अपना एक मार्गदर्शक की भूमिका और उनसे प्रेरणा लेकर के काम करने का प्रयास किया। भारतीय जनता पार्टी का उस समय कमल चुनाव चिन्ह प्रभावी था। राजनीतिक दल के रूप में कमल बहुत तेज गति से जनता के बीच में प्रचारित प्रसारित था और हिंदुत्व की विचारधारा और आरएसएस की विचारधारा से ओतप्रोत था। तो मैंने भारतीय जनता पार्टी में अपने आप को शामिल कर लिया और भारतीय जनता पार्टी के कमल के लिए 91 से काम करना प्रारंभ कर दिया। भारतीय जनता पार्टी का कमल का मेरा राजनीतिक दल एक चुनाव चिन्ह था और विचारधारा हिंदुत्व थी। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की प्रेरणा से, उसके राष्ट्र के वैभव की कल्पना से और उसके विचार से, संस्कार से मैं आगे बढ़ने का प्रयास किया।
मैं राम मंदिर आंदोलन में जेल तक गया और और जेल दो महीने की मैंने जेल भी काटी।
जी। जी।
वहीं से मेरा राजनीतिक दौर शुरू हुआ।
जी।
क्योंकि राम के प्रति मेरी अपार अपार आस्था थी और राम के प्रति अपार आस्था होने के नाते, एक राम भक्त के नाते मैं <clears throat> स्वर्गीय जो राम मंदिर के संयोजक थे, जो अध्यक्ष थे विश्व हिंदू परिषद के, उनके साथ मैं जेल गया, गिरफ्तार हुआ। वहां से मेरी राजनीतिक यात्रा प्रारंभ हुई और उसी समय से मैं भारतीय जनता पार्टी के कमल के लिए काम करने का प्रयास कर, करना प्रारंभ कर दिया। वही मेरी शुरुआत की दौर राजनीतिक दल में अपने को प्रवेश करना और भारतीय जनता पार्टी कमल के लिए काम करना, ये मेरी प्रारंभिक राजनीतिक दौर प्रारंभ हो गया था।
जी। दिनेश जी, आपने ये तो बता दिया कि आखिर आपने भाजपा ही क्यों चुनी। आपके पिता भी जनसंघ में थे, आपने भी अटल जी से प्रेरणा ली, इसलिए भाजपा का साथ चुना। लेकिन इतने लंबे राजनीतिक करियर में आपने कभी भाजपा का साथ नहीं छोड़ा, इसके पीछे क्या वजह है? क्या आपको कोई और पार्टी नहीं पसंद समझ में आई, या फिर आपको किसी और पार्टी की नीति, या फिर बात करें कांग्रेस की, सपा की, तो क्या उनकी नीतियों से आपको कोई परेशानी रही?
देखिए, उस वर्तमान स्थिति में सपा बसपा दो राजनीतिक दल, कांग्रेस पहले से था, तीनों पार्टियों से मेरा विचार से मेरा भेद था। और इनकी जो राजनीतिक गतिविधियां थी, जो हिंदुओं के प्रति अत्याचार करना, समाज को तितर बितर करना और एक जाति वर्ग के लिए काम करना, एक विशेष वर्ग के लिए काम करना और विशेष वर्ग के लिए काम करना, और उनके जो जन कल्याण योजनाएं को मैंने देखा तो कहीं जमीन पे थी नहीं। कांग्रेस के समय महाभ्रष्टाचार था, कांग्रेस की सरकार थी, महाभ्रष्टाचार था। उस भ्रष्टाचार की सरकार को मैं उखाड़ फेंकने के लिए अपना एक अहम भूमिका भी बनाया और उसके लिए संकल्प लिया कि जो इस सरकार जन विरोधी सरकारें हैं, चाहे कांग्रेस है, चाहे बसपा है, चाहे सपा है, इनको हम कैसे उखाड़ फेंकें, इसके लिए भी मैंने कमल और भारतीय जनता पार्टी का साथ अभी तक नहीं छोड़ा है और वही लड़ाई लगातार लड़ते आ रहा हूं। क्योंकि जो सरकार जन कल्याणकारी नहीं है, जनता के लिए काम करती नहीं है, उनकी चिंता नहीं करती, उनके अंदर सेवा भावना नहीं होती, उनके अंदर किसी के दर्द के प्रति हमदर्दी नहीं होती, ऐसे दलों को राजनीतिक दल में स्थान नहीं मिलना चाहिए। और जो देश के प्रति समर्पित न दल हों, जो राष्ट्र की बात न करती हों, जो देश की बात न करती हों, जो अपने एजेंडे को विकास के रूप में गति नहीं देती हों, जो विकास नहीं करती हों, ऐसे विचारधारा के प्रति मैंने संकल्प लेके ठीक से काम किया है। और पूरे राजनीतिक दौर में इन दलों को उखाड़ फेंकने में हम कमल को शक्ति देते रहे हैं और देते रहेंगे।
जी, तो यही कारण है जो आपको इतना बड़ा पदभार मिला है, क्योंकि चुनाव से पहले हमने देखा कई नेता थे जो बागी हो गए, लेकिन आप अडिग रहे।
देखिए, विचार से कभी समझौता नहीं करना चाहिए, सिद्धांत से कभी समझौता नहीं करना चाहिए और दल कभी नहीं बदलना चाहिए। दल चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, अपने दल के प्रति कटिबद्ध प्रतिबद्ध रहना ही चाहिए। और मैंने वही काम किया, कमल के प्रति कटिबद्ध रहना, भारतीय जनता पार्टी के प्रतिबद्ध रहना, चाहे कुछ मिले चाहे न मिले, देश का जिसमें भला हो, राष्ट्र का जिसमें भला हो, वह काम हमको करना है। और हमें पद मिलता है तो ठीक, नहीं मिलता है तो ठीक, लेकिन अपनी विचारधारा से समझौता नहीं कर सकते हैं और अपने राजनीतिक दल के प्रति वफादार सिपाही के रूप में काम करेंगे, चाहे कुछ मिले चाहे न मिले। हमें किसी दल के पास जाने में अपने विचार से समझौता करना पड़ेगा, अपने सिद्धांत से समझौता करना पड़ेगा, इसलिए कभी नहीं करेंगे। भाजपा के साथ जिएंगे, कमल के साथ रहेंगे। और कोई भी दल हो, अगर वो दल अच्छा काम नहीं करता है तो उसके साथ नहीं रहना चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जब से समाज में जनप्रतिनिधियों का आशीर्वाद मिला है तब से अच्छा काम कर रही है, जनता की के कल्याण के लिए लगी हुई है, तो उस जनता के कल्याण वाली पार्टी के साथ हम हमेशा रहेंगे, हमारा भला हो या न भला हो।
जी, अगर बात करी जाए आपकी शिक्षा की, तो आपने कौन-कौन सी डिग्रियां हासिल करी हैं और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी में जुड़े हैं?
देखिए, मैंने मैंने पत्रकारिता किया, तीन साल का कोर्स लखनऊ विश्वविद्यालय से किया है। और देश में देश में जितने भी सामाजिक सेवन <laughs> स्वयं संस्था हैं जो समाज में काम करती हैं, उनसे लगभग 40 समाज सेवी संस्थाओं से जुड़ा हूं। उनको भी अपना माध्यम बना के हमको नेता मानते हैं, उनके द्वारा हम समाज में सेवा भी करते हैं। हमारी भूमिका समाज सेवक की है। पहले हम राजनीतिक दल के लिए कटिबद्ध हैं, उसके लिए काम करते हैं, लेकिन हमा, हमारी भूमिका समाज सेवक की भी है। इसलिए समाज में काम कैसे किया जाता है, किया जा सकता है, उसके लिए भी हम समाज में काम कर रहे हैं और समाज की सेवा करना हमारा पहला संकल्प है और राजनीतिक दल दूसरा संकल्प है, जिससे हम अपने गरीब की मदद कर सकें, अपने प्रदेश की जनता की मदद कर सकते हैं, वह कर सकें, उसके लिए हमारा पहला कर्तव्य है। उस कर्तव्य को पहले अपनाते हैं और राजनीतिक दल को बाद में अपनाते हैं।
जी, छात्र जीवन की बात करें तो तभी से आपने राजनीति की शुरुआत करी है, उस वक्त पे आपने कौन-कौन से समाज सेवा के काम करे हैं?
छात्र जीवन में सबसे पहला मेरा काम था कि कैसे किसी गरीब बच्चे की फीस कैसे माफ हो जाए, उसकी पढ़ाई कैसे हो जाए, और लगभग 10-12 लोग मिल करके हम लोग चंदा कैसे दे दें, उसको बच्चे की किताब कैसे आ जाए। कभी-कभी हम लोग जाके पुरानी किताब भी खरीदवाते थे दुकान पर पहुंच करके, कोई पुरानी किताब देने वाला मिल जाता था दुकानदार, उसे खरीदते थे, खरीद करके गरीब किसी गरीब बच्चों को दे देते थे। अगर गरीब बच्चा कहीं से किसी तरह से उसको कठिनाई हो रही है, उस समय एक दीपक की कठिनाई थी कि मिट्टी का तेल नहीं मिलता था, तो हम हर को, को, कोटे वाले के पास जाते थे और कहते थे इस बच्चे को मिट्टी का तेल नहीं दोगे तो हम लोग आकर के तुम्हें डांट फटकार लगाएंगे, तो लगभग ये प्रयास करते थे कि जो मिट्टी के तेल से पढ़ने वाला, जो लालटेन से पढ़ने वाला छात्र था, उसके लिए हम कम से कम उसको तेल मिल जाए पढ़ने के लिए, रात में पढ़ ले, उसकी व्यवस्था, उसकी फीस की व्यवस्था, उसकी किताब की व्यवस्था ये जरूर करते थे। इसमें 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 चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे मुझे एक दिन अपने को नाश्ता न करना पड़े और अपने को कहीं कोई कठिनाई भी करना पड़े और कहीं अगर किराया भाड़ा भी कम हो जाता था तो दे देते थे, ताकि उस गरीब बच्चा आगे बढ़ेगा तो देश का निर्माण होगा।
जी दिनेश जी, आपने बताया कि आपने पत्रकारिता करी है, आप पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, काफ़ी एक अहम जिम्मेदारी होती है पत्रकार के रूप में, तो कौन-कौन सी जिम्मेदारी का निर्वहन किया है, कौन-कौन से पत्रकार के तौर पे आपने कौन-कौन से काम किए हैं?
देखिए, पत्रकार के रूप में मैं स्वतंत्र पत्रकारिता की भूमिका निभाते हुए मैंने बहुत सारे लेख भी लिखे हैं, बहुत सारे पत्रिकाएं भी लिखी हैं और बहुत ऐसे ऐसे पत्रकार हैं जिनको मैंने छोटे छोटे पत्रकार के साथ जोड़ करके उनका शिष्य बना करके और, और जो संस्थान है उसमें भी जोड़ने का प्रयास किया है। जैसे <laughs> चेतना स्वतंत्र भारत है और जो है दैनिक जागरण है, अमर उजाला है, हिंदुस्तान है, आज है। छोटे छोटे जो पत्रकार हैं जिनको जानकारी नहीं थी, बहुत सारे अभी मेरे जानने वाले जो पत्रकारिता में रुचि रखते हुए भी आज अपने शिखर पे पहुंचे हैं, जो पत्रकारिता कर करके आज उनका जीवन इस समय सरल सुलभ है और अपने जीवन उपार्जन की व्यवस्था कर रहे हैं।
जी, तो जो आपको इस वक्त मौजूदा सरकार में जो पदभार मिला है उसमें किस तरह से जिम्मेदारी को अपनी निभाएंगे, क्योंकि एक बड़ा दायित्व है आपके ऊपर, बड़ी जिम्मेदारी है, तो कैसे निर्वहन करेंगे अपनी जिम्मेदारियों का?
देखिए शिखा जी, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जब से हमें जिम्मेदारी मिली है, पूरे भारत में 80 करोड़ लोगों को हम मुफ्त राशन दे रहे हैं। उसकी मैंने गुणवत्ता भी सुधारी है। उनका उनको उनके चावल की, उनके दाल की, उनके आटा की, उनके चने की, उनके तेल की गुणवत्ता भी सुधारी है और कोई भूखा न रहे इसके लिए हमारी पार्टी भी संकल्पित है और मैं भी उसी संकल्प को पूरा करने के रात दिन लगा रहता हूं। कहीं कोटेदार कहीं गड़बड़ तो नहीं दे रहा है, किसी को सामान मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, किसी को अन्न मिल रहा है कि नहीं। हमारी जो कल्पना थी उसको मैंने साकार इस भाजपा में किया है कि कोई गरीब भूखा नहीं है, उसको कम से कम अन्न हमारी सरकार दे रही है। और सरकार के द्वारा भारतीय जनता पार्टी संगठन और प्रदेश और देश की सरकार के द्वारा, मोदी सरकार के द्वारा, योगी सरकार के द्वारा कैसे अन्न उसको मिल जाए, कैसे भोजन उसको मिल जाए और कैसे रात भर उसको नींद आ जाए, उसके घर में चूल्हा जल जाए, इसके लिए काम कर रहा हूं। और कैसे अन्न हमारा प्रभावी हो जाए, अन्न का भंडारण हो जाए, अन्न हमारे पास सुरक्षित रहे, ज़्यादा दिन टिक टिकाऊ रहे, हमारा भंडारण कभी कम ना हो, हमारा भंडारण हमेशा अन्न से भरा रहे और हमारे भंडारण में हमेशा अच्छी पैदावार के साथ धान, गेहूं, चना, चावल पहुंचता रहे और उसको हम सुरक्षित रखें ताकि बहुत दिन तक उसको हम टिकाऊ बना सकें। कभी भी संकट आवे अन्न का तो हमारे देश में अन्न का संकट नहीं होना चाहिए। इसके लिए हमेशा बैठक, मीटिंग, चर्चा और योजना बनाते रहते हैं कि हमारा देश हमेशा अन्न से भरा रहे और अन्न के द्वारा हम देश के सभी गरीब को भोजन दे सकें। इसके लिए हमेशा रणनीति बनाते रहते हैं, योजना बनाते रहते हैं। और भारत सरकार के हमारे जो लोकप्रिय गौरवशाली जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी विशेष रूप से चिंता करते हैं और उत्तर प्रदेश के आदरणीय श्री परम पूज्य योगीनाथ जी भी चिंता करते रहते हैं।
जी, संगठन के लिए तो आपने काफी कार्य किया होगा, अपना पूरा राजनीतिक अभी तक का सफर आपने समर्पित कर दिया है संगठन के लिए। संगठन की तरफ से अभी तक आपको कौन-कौन सी जिम्मेदारियां दी गई हैं?
संगठन में मैं सबसे पहले भारतीय जनता युवा मोर्चा का अध्यक्ष था, इसके बाद किसान मोर्चे का राष्ट्रीय महामंत्री था, उत्तर प्रदेश का किसान मोर्चे का राष्ट्रीय प्रधान प्रदेश महामंत्री था, तो कार्य समिति सदस्य था। अभी इस समय जो मिला है किसान से जुड़ा हुआ विषय मुझे मिला है और उसका आधार यही है कि हम दो बार भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चे का राष्ट्रीय महामंत्री होने के कारण बस उसके आधार से मैं फिर देश की सेवा करने का अवसर पाया हूं और किसानों की बात को हमेशा उठाता रहा हूं। किसान किसान के दर्द को हमेशा सहने का और समझने का प्रयास भी करता रहता हूं और किसान की खेती कैसे अच्छी हो जाए, वो कैसे ऑर्गेनिक खेती कर ले, रासायनिक खेती को कैसे हम समाप्त कर दें, कैसे उसको खाद मिल जाए, कैसे उसको बीज मिल जाए और उसकी खेती कैसे लाभकारी हो, उसकी आमदनी कैसे लाभकारी हो, खेती छोड़ करके लोग पलायन न करें, इसके लिए भी काम कर रहा हूं कि नौजवान को खेती में रोजगार मिल जाए, उसकी खेती अच्छी हो जाए, उसकी खेती लाभकारी हो जाए और कृषि लाभकारी हो जाए, इसके लिए भी काम कर रहा हूं कि कैसे किसान की आमदनी दोगुना हो, इसके लिए भी काम कर रहा हूं। और जो किसानों को जो सम्मान निधि मिल रहा है, इसमें भी मैंने सुझाव जो दिया था अपने प्रधानमंत्री जी को, वह सुझाव मेरा इसमें रखा गया है और उसी सुझाव के तहत ही किसानों को सम्मान निधि मिल रही है और यह सम्मान निधि और बढ़ने वाली है जैसे सरकार और शक्तिशाली होगी और हम इसको सारी कठिनाइयों को झेलते हुए भी किसान को सम्मान में कमी नहीं आने देंगे।
जी, इस समय जो चुनाव हुआ है, सरकार दोबारा रिपीट हुई है, इस सरकार के चुनाव में आपका क्या-क्या योगदान रहा? क्योंकि हमने जो रिसर्च करी है, हमने जो जाना है, हमको पता चला है कि आप पाँच पचास हजार से ज्यादा बूथों पे गए हैं, तो प्रचार करने के लिए आप पचास हजार से ज्यादा बूथों पे गए तो कितना चुनौतीपूर्ण रहा और कौन-कौन सी जिम्मेदारियां आपने निभाई है इस चुनाव में?
देख शिखा मल्होत्रा जी, मैं आपको विशेष रूप से बताना चाहता हूं कि इस चुनावी वर्ष में मैंने लगातार हर विधानसभा में हर बूथ पे जाने का प्रयास किया हूं और जो किसान हमसे जुड़े हुए हैं और जो किसान की भूमिका भारतीय जनता पार्टी में है उनके लिए काम करता हूं। हमारी पहली प्राथमिकता है कि किसान की खेती कैसे खुशहाल बनाए, किसान कैसे भाजपा से जुड़े और किसान कैसे कमल से जुड़े, इसके लिए काम हमेशा करता रहता हूं और अभी तक 25 साल से कर ही रहा हूं और आगे भी करता रहूंगा। तो किसान के पास ही मैं गया हूं, हर गांव के बूथ के पास ही मैं गया हूं और किसान को कैसे कमल से जोड़ें, उनके प्रति सरकार की, मोदी सरकार की, योगी सरकार की योजनाएं कैसे उनको लाभकारी दे रहे हैं। जैसे मैंने जो है सबसे पहले मैं एक उदाहरण दे रहा हूं कि गोरखपुर में यूरिया का जो कारखाना था बहुत दिन से बंद था, चालू किया, उसको चालू हुआ। ये मेरा सुझाव था कि उसको चालू किया जाए। उसमें हमारे जोगी जी उस समय एमपी थे, उन्होंने भी सुझाव दिया था, तो यूरिया का कारखाना चालू हुआ। दूसरा एम्स की मेरी जो है कल्पना थी कि मैं एम्स को कैसे चालू कराऊं और यहाँ पे पीजीआई के साथ साथ गोरखपुर में एम्स होना चाहिए, उसके लिए भी मैंने प्रयास किया, उसके लिए सुझाव दिया, सरकार में लगा रहा कैसे हो जाए। इसके बाद जो जितने भी ब्रिज बने हैं, अभी भी मैं जो है दो तीन ब्रिज प्रस्तावित किया हूं। एक तो हरदोई का ब्रिज प्रस्तावित किया हूं रेल पे और एक जो है <laughs> बंगला बाजार का रेल पुल प्रस्तावित किया हूं। कैसे ब्रिज का निर्माण हो जाए, कैसे रोड का निर्माण हो जाए। जो आपका कुकरैल पुल, कुकरैल रोड है, यह कुकरैल रोड बहुत दिन से बसपा सरकार में काम इसका रुक गया, सपा सरकार आई, सपा सरकार में तो हमने सभी अपने माननीय राजनाथ सिंह से रक्षा मंत्री, गृह मंत्री थे, मैंने उनसे कहा कि यह जो है कुकरैल का बाहा बसपा की सरकार में आधा अधूरा है, इसको पूरा किया जाए। तो माननीय हमारे रक्षा मंत्री जी ने उस समय गृह मंत्री की जिम्मेदारी निभाने का कार्य कर रहे थे। मैंने उनसे कहा कि होना चाहिए, मैंने उसे लग करके कुकरैल रोड का निर्माण कराया। आज सबको ट्रैफिक से मुक्ति मिलती है। तो मैंने विकास को भी गति दिया, जितने भी आपके जो है ये हाईवे का निर्माण हो रहा है, अटल जी ने शुरुआत की थी। अटल जी के भावना से मुझे प्रेरणा मिली कि रोडों का जो विस्तार होना चाहिए, उसका सरलीकरण होना चाहिए और उसकी चौड़ाई बढ़नी चाहिए और हाईवे होना चाहिए, तो देश को कैसे हाईवे से जोड़ा है, इसके लिए भी मैंने सुझाव दिया था। तो विकास विकास के लिए कैसे काम किया है और गरीब को कैसे मकान मिले, इसके लिए हमेशा आवाज़ उठाता रहता था, हमेशा काम करता था। जो सब्जेक्ट आज सबसे बड़ा उत्तर प्रदेश में उभर के चुनाव के समय आया था, वो सब्जेक्ट सबसे बड़ा था पशु, आवारा पशु का।
बिल्कुल।
आवारा पशु को पांच साल पहले अपने आदरणीय मुख्यमंत्री जी के सामने मैंने रखा था, उस पर काम भी शुरू हुआ, काम उस चरम सीमा पे नहीं पहुंच पाया था जिसपे हम हर किसान को संतुष्ट कर सकें, लेकिन सरकार की नीयत साफ थी और तमाम सारे जिलों में गौशाला खोले गए पशुओं के लिए। और हमने चुनाव के समय जो जो किसान शिकायत किए कि भाई मेरे यहाँ पशु खा रहे हैं, सभी किस जानवरों को मैंने डीएम के द्वारा भिजवा करके उनको चारे की व्यवस्था करवाया। तो चुनाव के समय मैं जिस गांव में पहुंचा वहां एक ही बात थी कि आप जो है हमारे गाय को और जानवर को ले जाइए, मैं वोट दूंगा। हमने उन गांव में पहुंच करके जो नोडल, नोडल अधिकारी, जो जिला अधिकारी थे, उनसे कह करके जानवरों को गौशाला में भिजवाने का प्रयास किया। उससे भी हमको भाजपा को जीत दिलाने में हमको सरलता मिली है। और गांव में जो सम्मान निधि किसानों के पास पहुंचा, उससे भी मैंने प्रयास किया कि लोग किसान सहमत थे और हमने कहा कि आपकी खेती की आमदनी दुगुना करेंगे और हमने आप के लिए ये काम किया है, ऑर्गेनिक खेती कैसे होनी चाहिए, बागवानी खेती कैसे होनी चाहिए, कृषि की खेती कैसे होनी चाहिए। बहुत सारे मैंने किसानों को मैंने सोलर पंप के लिए भी प्रयास करके दिलवाया, सोलर पंप की व्यवस्था किया, उनकी सिंचाई भी सस्ती किया, उनकी खेती कैसे सस्ती की जाए उसके लिए प्रयास किया। तो तमाम सारी काम कार्य को मैंने करने का प्रयास किया था। उसके जरिए उनकी मदद, उनकी सेवा भावना, उनके बीच में रहना, उनके साथ जुड़े रहने का लाभ यह हुआ कि कमल जो है, कमल को शक्तिशाली बनाने के लिए किसान भी हमारे साथ चल पड़े और भारतीय जनता पार्टी को फिर से मोदी जी और योगी जी के विश्वास पे वोट दिए। ये हमको जाने का अवसर मिला। लगभग हमने ढाई महीने में पचास हजार बूथ पे जाने का प्रयास किया और हमें हर बूथ पे लगभग सफलता मिली है। बहुत कम बूथ हमारे जहां गए वहां हम जीते।
जी दिनेश जी, जब कृषि कानून को लेकर प्रदर्शन चल रहा था, किसान काफी रुष्ट नजर आ रहे थे, ऐसा माना जा रहा था कि चुनाव पे इसका असर पड़ेगा, तो उन रुष्ट किसानों को मनाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ी? उनकी जो भावनाएं थी वो काफी ठेस पहुंची थी उनको, क्योंकि काफी लंबा प्रदर्शन चला था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद कृषि कानून को वापस लिया, उसके बाद उनको समझाना, उनको बीजेपी के पक्ष में लाना कितना कठिन रहा?
प्रधानमंत्री की नीति किसान के हित में थी और उनके लिए कुछ करने की स्थिति में वो नीति बनी थी। प्रधानमंत्री की नीयत साफ थी और नीति भी साफ थी, लेकिन कुछ ऐसे किसान थे जिनको यह लगा कि कहीं इस निर्णय से हमारा नुकसान हो जाएगा, हम हमारी आमदनी कम हो जाएगी, हमारी दलाली बंद हो जाएगी। उससे वो घबरा करके आंदोलन को चलाने का प्रयास किए। जो किसान यूनियन की बात, किसान यूनियन जब हम विरोध में थे, हमारे पास सत्ता नहीं थी, तब यही टिकैत बार बार यही कहते थे राकेश टिकैत जी कि भाई आप ऐसा कर दीजिए कि हम अपना माल कहीं देश में किसी कोने पे बेचें, हमको कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए।
और वही प्रस्ताव जब मैं राष्ट्रीय महामंत्री था किसान मोर्चे का, वही प्रस्ताव पहली बैठक में प्रधानमंत्री के सामने रखा। <coughs> प्रधानमंत्री के नजर में वो सुझाव अच्छा लगा और उसको पालन कर दिया। और फिर किसान संघ से भी बात हुई, उन्होंने भी वही सुझाव दिया और जब वही पालन कर लिया, प्रधानमंत्री ने वही बात मान लिया हम लोगों की जो विरोध में कहते थे, जब मोदी जी ने निर्णय कर दिया तब इनको खलने लगा। तो राकेश टिकैत की किसान यूनियन को ऐसा लगा, उनके पास जो उनके पदाधिकारी थे, जो उनके समर्थक थे, वो सब कहे कि हमारी तो अब मंडी की दलाली बंद हो जाएगी, हमारा तो माल वहाँ चला जाएगा तो हमको कौन पूछेगा, हमारा शुल्क कम हो जाएगा, मंडी में हमारा माल नहीं बिकेगा, और तमाम सारी कठिनाइयाँ एक भ्रमित करने का प्रयास किए। प्रधानमंत्री को यह लगा, उसमें बहुत सारा संकट भी आया, बहुत किसानों का दिन तक आंदोलन चलता रहा। प्रधानमंत्री ने बहुत बार मनाने का प्रयास किया। हमारे जो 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 कृषि मंत्री हैं आदरणीय श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी, उन्होंने बहुत प्रयास किया, सरकार ने बहुत पहल किया, बहुत मनाने का प्रयास किया और बहुत सारे आंदोलन को उनको जो है चलने दिया, बहुत दिन तक चलता रहा, आंदोलन चलता रहा। हमारी सरकार उसको धैर्य और साहस के साथ देखती रही और उनको बार बार मनाती रही, बार बार सुझाव भी देते रहे। लेकिन लास्ट में ऐसा लगा कि यह आंदोलन को अब समाप्त करना चाहिए। प्रधानमंत्री को ऐसा लगा कि हम अपनी बात को वापस ले लेंगे तो बहुत सारे किसानों की कंट्रोवर्सी, उनके अंदर जो भ्रम है वो समाप्त हो जाएगा। तो प्रधानमंत्री ने भ्रम भी समाप्त करने के लिए और किसानों की जो नाराजगी जो थी, जो एक एक भ्रामक प्रचार चल रहा था, उसको भी समाप्त करने के लिए यह फिर से सराहनीय पहल किया कि चलिए अभी जो है इस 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 मुद्दे को हम वापस लेते हैं, आगे फिर देखा जाएगा। तो किसानों को गुमराह होने से बचाने का प्रधानमंत्री ने काम किया है, ये किसान हित के निर्णय में किया है। जो जो किसानों को ऐसा लग रहा था कि ये लोग कुछ राजनीतिक विरोधी लोग इसको प्रभावित करके कुछ हमको नुकसान करना चाह रहे थे, मोदी जी को बदनाम करना चाह रहे थे, उनकी साजिश को साजिश को नाकाम किया हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने।
जी, काम तो आपने बहुत सारे किए हैं, किसानों के हित में भी किए हैं, लेकिन अगर बात करी जाए कोरोना काल की, जिसमें जनता सबसे ज्यादा परेशान थी, उनके पास कई ऐसे मुद्दे थे जो स्वास्थ्य से संबंधित थे, खाने की समस्या थी, कई ऐसे मुद्दे थे, तो उस समय में आपने कौन-कौन से कदम उठाए जनता के लिए?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक राजनीतिक दल है, उसके साथ साथ समाज सेवी संगठन भी है। हमारी भूमिका उत्तर प्रदेश के बीजेपी के हर वर्कर की एक ही भूमिका है कि समाज में हम सेवा की भावना कैसे उत्पन्न करें और कैसे उसको पालन करें और कैसे समाज की सेवा करें। उसी क्रम में हम भी एक आते हैं जो भारतीय जनता पार्टी के राजनीतिक दल के रूप में एक नेता भी हैं, कार्यकर्ता भी हैं और समाज सेवक की भूमिका में रहते हैं, राजनीति करते हैं लेकिन सेवा के माध्यम से ही जाना चाहते हैं। पूरे कोरोना के समय हमारी पार्टी अलर्ट थी।
हर पदाधिकारी, हर कार्यकर्ता रोड पे अपना काम कर रहा था। किसी को जीवन का खतरा था भी, उस खतरा को ये झेलते हुए कि हमें अपने को बचाते हुए दूसरे को बचाना है, उसके लिए हमारी पार्टी और मैं स्वयं लगातार जब तक कोरोना था, प्रथम फेज, द्वितीय फेज में किसी को अस्पताल में भर्ती कराना है, किसी को इंजेक्शन दिलवाना है, तो सुबह से लेकर शाम तक कोई घटना, किसी को भर्ती करवाते थे तो भर्ती करवाते उसकी डेथ हो जाती थी तो आंसू आने लगते थे, आंसू आने लगते थे कि मैं क्या करूं, मैं भी हरास हो जाता था, निताश हो जाता था। तब तक वहां से फोन आ जाता था कि फलाने लोग फंस गए हैं, उनको बचाना है, वहां फंसे हुए हैं, उनको छुड़ाना है, वो पलायन कर रहे हैं, वो भाग रहे हैं, वो पैदल चल रहे हैं, वो, <laughs> वो कुछ लोग साइकिल से चल रहे हैं, कुछ लोग पैदल आ रहे हैं, वो भी सूचना आती थी। तो लगातार अस्पताल में कैसे पेशेंट भर्ती हो जाए, इसके लिए डॉक्टर से लड़ाई लड़ना, कंट्रोल रूम में अधिकारियों से लड़ना, अधिकारी फोन उठाते नहीं थे तब तब जाके उनको घर पे आवाज पे जाते थे, आवाज पे नहीं मिलते थे तो उनके ऑफिस में जाते थे, ऑफिस में नहीं मिलते थे तो कंट्रोल रूम में जाते थे, कंट्रोल रूम में नहीं जाते थे तो कंट्रोल रूम में वो नहीं मिलते थे तो फिर हम देखते थे कि कहाँ पे है, पूछते थे कि भाई कहीं देखा है, कहीं देखा है, तो अधिकारियों को पकड़ते थे, फोन करवाते थे, भर्ती करवाते थे। फिर भर्ती करवाते करवाते जब शाम हो जाती थी तो यह कठिनाई आ, आ जाती थी कि ऑक्सीजन की कमी हो रही है, तो फिर कहाँ ऑक्सीजन का सेंटर है, किसको मिल रहा है, फिर ऑक्सीजन के सेंटर पर जाते थे, फिर साथियों को जोड़ते थे, भाई अगर आपको जरूरत नहीं तो आप उनको दे दीजिए, आप उनको दे दीजिए, आप उनको दे दीजिए। और सलाह भी देते थे कि आप अस्पताल की तरफ पलायन मत करिए, घर में भी रहिए। उसी बीच में आ जाता था कि किसी घर पे भोजन नहीं आ जाता था, हमारे घर पे भी लोग आ जाते थे। एक दिन तो एक ऐसी महिला आई जो रहने वाली थी बलिया की, और कहने लगी मैं पाँच दिन से भूखी हूँ और मुझे व्यवस्था नहीं है खाने की। तो मैंने उसको पूरा उसके चार महीने पाँच महीने का राशन भिजवाया और सुबह से शाम तक लोग भाजपा का कमल का झंडा देख लेते थे घर पे, तो ये जान जाते थे कि यहाँ से कुछ मिलने वाला है, तो कमल का झंडा देख के मेरे यहाँ भीड़ लग जाती थी। तो मैं उनको भोजन की व्यवस्था, उनके राशन की व्यवस्था, कुछ लोग कहते थे कि मेरे पास भोजन करने की व्यवस्था है, मेरे पास बनाने की व्यवस्था नहीं है, तो मैं उनके लिए अपने घर पे पूड़ी बनवाना, उनके लिए रोटी बनवाना, सब्जी बनवाना। और ये भी कहता था कि मैं ज़्यादातर प्रयास करता था कि पूरी से काम चल जाए, लेकिन कुछ लोग ऐसे कहते थे जो बुजुर्ग आ जाते थे, कहते थे हमको रोटी सब्जी दिलवा दीजिए, तो हम रोटी सब्जी भी दिलवाने का मैं काम करता था घर पे। हाँ, हम चार पांच हलवाई रख के बनवाते थे, उनको खिलाने का प्रयास करते थे। उसी बीच में कहीं आ जाता था कि हजरतगंज में कोई गिर गया है और उसको कोरोना से गिर गया है और उसको भर्ती करवाना है, तो मैं जा करके जितने भी अस्पताल रहता था भर्ती करवाने का प्रयास करता था। और अस्पताल के डॉक्टरों का स्नेह मिलता था और उन हमारी बात को सुनते थे, लेकिन वो फोन नहीं उठाते थे, कठिनाई थी। तो फोन कैसे उठा लें और मिल कैसे जाए, जैसे आतुरता थी कि हम डॉक्टर को पागल बन के ढूंढते थे और यह सोचते थे कि कैसे हो जाए, ये मरीज पेशेंट कैसे बच जाए। और उत्तर प्रदेश के सबसे कमजोर से कमजोर लोग अगर हम फोन फोन करते थे, उनका फोन उठाते थे और दो बजे रात तक फोन उठाते थे, सुबह फिर सात बजे से फोन उठाते थे और रात में सोचते थे कि भैया सुबह जिसको भर्ती कराए हैं वो जिंदा सही सलामत बच जाए और स्वस्थ हो जाए, इसके लिए पूरा कोरोना में काम करते रहे। तो हम और हमारी पार्टी दोनों ने मिलके कोरोना में जनता का विश्वास अर्जित किया और जितनी सेवा कर सकते थे किसी का जीवन बचाने के लिए बचाने का प्रयास किया। और ईश्वर से यही प्रार्थना करते थे कि ऐसा अवसर दोबारा हमारे देश में कभी ना आवे, जिसके लिए हम लोग संघर्ष करते रहे, पूरी पार्टी संघर्ष करती रही और हर मरीज को हमने जो कुछ करने का प्रयास किया, कुछ लोगों को करने का प्रयास तो किया लेकिन सफलता नहीं पाया, तो निराशा हताशा भी हो जाती थी कि हम इसको भर्ती तो कराया लड़के लेकिन ये बच नहीं पाए, तो मुझे बहुत तकलीफ होती थी। और कभी ये भी सूचना मिल जाती थी कि वहाँ पे श्मशान घाट पे लकड़ी नहीं है और उसकी वो नहीं हो रही है, तो मैं क्या करता था कि मैं गांव के लोगों से कहता था कि भाई आप लकड़ी ले आओ, पैसा जो होगा दिलवा दिया जाएगा, अब लकड़ी ले आओ, लकड़ी लेके बेच लो। तो लोग अपने ट्रैक्टर से लकड़ी लेके आने का प्रयास करते थे एक आदमी। तो मैंने श्मशान घाट पे कैसे चिता जल जाए इसके लिए भी हमेशा चिंतित रहता था।
तो राम मंदिर के बारे में भी आपने बताया कि राम मंदिर निर्माण कार्य में भी आप जुड़े रहे हैं, आपका योगदान रहा है। हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताइए कि क्या कुछ योगदान रहा है राम मंदिर निर्माण में आपका।
देखिए, इतनी लोगों की भावना थी कि राम मंदिर का जब आंदोलन चल, चलता था तो हम लोग संघर्ष करते थे, लड़ाई लड़ते थे, कर्फ्यू लग जाता था, सपा की सरकार थी, समाजवादी पार्टी की सरकार थी, कभी ये सूचना आ जाती थी कोई हिंदू वहाँ मार दिया गया है, कोई वहाँ फेंक दिया गया है, कोई वहाँ काट दिया गया है, ये सूचना मिलती थी। और आंदोलन करते समय बहुत ही भयंकर रूप भी लेना पड़ता था, कर्फ्यू भी लगा देती, तब लोग लोग संघर्ष करते थे। उस समय यह सबसे बड़ा हमको कठिन दौर ये मिला कि लोग खाने के लिए बहुत तरसते थे, भोजन नहीं मिलता था। तो हम लोग क्या करते थे, जो व्यापारी वर्ग है उसमें बहुत सहयोग करते थे, कुछ समाज सेवी संगठन वो लोग पूड़ी बनाते थे, हम लोग जगह जगह घर घर से पूड़ियाँ इकट्ठा करवाते थे। उसमें हमारे बहुत वॉलंटियर थे जो घर घर पूड़ी इकट्ठा करते थे और बड़े भाव से मन इकट्ठा करते थे और उनके अंदर यह श्रद्धा थी कि राम के लिए जा रहा तो राम की पूड़ी लोग बना बना के देते थे। और कुछ लोग तो देसी घी में देते थे पूड़ी बना करके, भगवान राम के लिए जाना है तो शुद्ध देसी में जाना। कुछ लोग कहते थे नहीं भैंस की घी से नहीं बनाऊंगा, गाय की घी से बनाऊंगा। कुछ लोग भैंस घी से बनाते थे पूड़ी, कुछ लोग गाय की घी से बनाते थे। जो कमजोर तबके के लोग थे, जिनके आस्था थी, श्रद्धा थी, तो कुछ लोग सरसों के तेल से बनाते थे, कुछ लोग डालडा से बनाते थे। तो उनकी भी पूरी इकट्ठा करके हम लोग जहाँ जाते थे तो देखते थे कि ये बड़ा नेता हैं और संघर्ष करेंगे और आंदोलन करने में इनकी अच्छी भूमिका है, इनके साथ सौ दो सौ लोग हैं, तो वहाँ हम लोग क्या देसी घी का बांटते थे। लेकिन जो कमजोर तबका था उसके पास जो आंदोलन में था, जो राम सेवक भक्त था, जो आंदोलन में जुटा हुआ था, उसको हम लोग कहीं देखते थे कोई हरजन है तो उसके लिए डालडा की और सरसों की, जिसमें पूछ लेते थे भाई सरसों की पूड़ी खाना है क्या, तो सरसों की पूड़ी देते थे। तो उस समय भूमिका थी आंदोलन में पूड़ी इकट्ठा करने की सबसे बड़ी भूमिका थी। इसके बाद जाते जाते हम लोगों की समाजवादी पार्टी की सरकार थी, गिरफ्तार करवा देती थी, लाठियां चलवा देती थी, संघर्ष करते थे, जेल चले जाते थे, छूट छूट जाते थे, फिर पुलिस लाइन में बंद हो जाते थे, फिर बाराबंकी में गिरफ्तार जाते थे, फैजाबाद गिरफ्तार जाते थे।
आप कितने समय के लिए जेल गए हैं?
देखिए, हम जो राम मंदिर आंदोलन में एक बार ढाई महीने के लिए जेल गया हूँ, फैजाबाद जेल में रहा हूँ, लेकिन बाकी पुलिस लाइन में जेल, पुलिस लाइन में जेल में गया हूँ। छोटे छोटे विषय, दो दिन रहा, एक दिन रहा, डेढ़ दिन रहा, आधे दिन रहा, छूट गया, पुलिस ले जाती थी पकड़ के पुलिस लाइन में रख दी थी, शाम को छोड़ देती थी।
वजह क्या होती थी जनता के हित में?
वजह वजह क्या, गए जा रहे हैं राम मंदिर आंदोलन गिरफ्तार कर लिया, कहीं बाराबंकी से गिरफ्तार कर लिया, कहीं फैजाबाद रोड पे गिरफ्तार कर लिया, कहीं चिन्हट में गिरफ्तार लिया, कहीं कहीं गिरफ्तार हो जाना होता था। और हमारे साथ जो चालीस पचास लोग थे, हम लोग उस समय संख्या बना के अगर चलते थे तो 40-50 की संख्या बहुत भारी मानी जाती थी और 10-5 के झुंड में ही आगे बढ़ने का प्रयास करते थे। तो ज़्यादातर तो प्रयास ये करते थे कि 50 के झुंड में प्रयास करें, लेकिन झुंड को बांट देते थे, 50 की झंडा रह, संख्या रहती थी तो उसको 5-5 में बांट देते थे कि छोटा छोटा 5-5 का ग्रुप निकले ताकि कोई पुलिस वाला न देख ले, कैसे न देख ले। तो राम मंदिर बनाने के लिए और राम मंदिर का एक सपना था, एक संकल्प था, एक निष्ठा थी, एक आस्था थी, एक जैसे भूत सवार था कि राम मंदिर कैसे बने, भगवान श्री राम जी का मंदिर कैसे बने। और यह जो है, जो समाजवादी पार्टी है, जो कांग्रेस है, बसपा है, इनसे लड़ करके कैसे हम राम मंदिर बना दे, चूंकि इनकी नीयत तो थी नहीं राम मंदिर बनाने के लिए। केवल भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा दल था, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विचार परिवार ऐसा दल था, हम सभी लोग यही सोचते थे कि राम मंदिर का कैसे निर्माण हो जाए, हम कैसे मंदिर को आगे बढ़ा लें, हम मंदिर हम मंदिर की स्थापना कैसे ठीक से कर दें, और बाबरी मस्जिद कैसे टूटी इसके विषय में तो नहीं जाना चाहता हूं, लेकिन एक आस्था का समूह ही बाबरी मस्जिद को तोड़ने का प्रयास किया जिसने तोड़ा।
जी। जन स्वराज संस्था क्या है, आप इससे जुड़े हुए हैं, इसका उद्देश्य क्या है?
जन स्वराज संस्था का मैं संस्थापक सदस्य हूं पूरे देश का, और जन स्वराज का एक ही सपना है कि सबका राज कैसे मिले और सबको स्वराज कैसे मिले, कि अपना राज का कैसे उसको आभास हो। इसके लिए हम गरीब को जो होता है उसको शिक्षा कैसे, उसकी पढ़ाई चल रही है, जाता हूँ परिवार में। अगर हमारा संस्थान लोगों के द्वारा मदद लेता है, मदद लेकर के उनके परिवार में जाता है, उनको अगर कोई शहीद हुआ उस परिवार को कुछ मदद करता है, और जो हमारे देश के सैनिक हैं उनके यहाँ जाता है समय समय पे, उनकी मदद करता है, और डोनेट कार्यक्रम भी चलाता है, और समाज में कैसे उसको हम इलाज कैसे करवा सकते हैं, अगर कोई बच्चा पढ़ने के लिए फीस नहीं है तो उसकी व्यवस्था करवा देता है। तो समय समय पे जन स्वराज का कल्पना यह है कि हम समाज में देश को ऊपर ले जाने के लिए, देश की तरक्की कैसे हो जाए, नौजवान कैसे पढ़ाई कर ले, लिखाई कर ले, नौजवान कैसे पढ़ ले, कैसे देश की तरक्की हो जाए, कैसे नौजवान I S P C S बन जाए, उसके लिए भी जन स्वराज मदद हमेशा करता रहता है। कुछ आर्थिक मदद करता है, कुछ शारीरिक मदद करता है, कुछ शैक्षणिक मदद करता है, कुछ डोनेट के माध्यम से चिकित्सा की व्यवस्था करता है और नौजवानों का ग्रुप बना करके, जैसे क्रिकेट टूर्नामेंट हो रहा है उसे जन स्वराज के द्वारा कैसे क्रिकेट टूर्नामेंट हो जाए, कैसे उस खेल के उसके इक्विपमेंट्स मिल जाए, कैसे उसको खेल का सामान मिल जाए, इसके लिए भी काम करता रहता है कि नौजवानों के बीच में उत्साह कैसे बना रहे और उसका उत्साह कैसे बढ़, चूँकि सब काम सरकार तो कर नहीं सकती है, इसलिए जन स्वराज भी समाज में एक सामाजिक सेविका के नाते समाज में सेवा की भावना कैसे बढ़े, समाज का कल्याण कैसे हो, देश का कैसे कल्याण हो, प्रदेश का कैसे कल्याण हो, अपनी एक भूमिका निभाता रहता है। उसमें बहुत सारे लोग देश में जुड़े हुए हैं, प्रदेश में हर जिले में प्रभावी है, वो भी एक सामाजिक संगठन के रूप में काम कर रहा है।
जी दिनेश जी, आपने अपने पूरे राजनीतिक सफर में कई उतार चढ़ाव देखे हैं, कई संघर्ष किए हैं, जेल भी गए हैं और काफी अच्छे पढ़े लिखे जनता के बीच से जुड़े हुए भी हैं। तो आप जनता को क्या सुझाव देना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे? क्योंकि आज के समय में संघर्ष से लोग कहीं ना कहीं दूर रहते रहना चाहते हैं, लोग चाहते हैं कि एक सरल आसान सा जीवन हो, तो क्या संघर्ष के बिना आसान है जीवन? आप संदेश क्या देना चाहेंगे?
देखिए, संघर्ष ही जीवन है, अगर संघर्ष नहीं करेगा तो आगे नहीं बढ़ सकता है। इसलिए हम जनता को ये संदेश देना चाहते हैं कि चाहे छात्र हो उसको संघर्ष करना चाहिए, चाहे कोई नौकरी पाना चाहता है उसके लिए संघर्ष करना चाहिए, संघर्ष के बिना वो आगे नहीं बढ़ सकता है। इसलिए मैं अपने जीवन से यह सीखा हूं कि संघर्ष के बल पे ही हम आगे बढ़ सकते हैं और जिसके अंदर संघर्ष नहीं वो आगे नहीं बढ़ सकता है। हमें धूप दिखती है, बड़ी कड़ी धूप है, उसमें भी पैदल चलने का संघर्ष होना चाहिए। हमारे अंदर फीस नहीं है, पैसा नहीं है, हमको पैदल चल कर के भी शिक्षा लेनी है। हमारे घर में पढ़ने के लिए बिजली नहीं है, लेकिन हमको प्रकाश की व्यवस्था करके हमको पढ़ के आगे बढ़ना चाहिए। संघर्ष से जीवन को सीखने को मिलता है, एक शक्ति मिलती है। संघर्ष करके जो निखरता है वो बहुत ऊंचाई तक जाता है। इसलिए संघर्ष करने वाला ही व्यक्ति आगे बढ़ता है। इसलिए पूरे देश के, समाज के हर वर्ग को मैं यही कहना चाहूँगा और देश की जनता को, प्रदेश की जनता को यही कहना चाहूँगा, संघर्ष ही जीवन है। संघर्ष से बढ़ के ही कोई व्यक्ति निखर सकता है। जैसे जो है सोना जो है तभी आगे बढ़ता है, तभी निखरता है जब उसको तपाया जाता है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया दिनेश जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे जनता को अपने बारे में बताने के लिए, कुछ अनसुने किस्से बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज हमने आपको रूबरू करवाया बीजेपी के वरिष्ठ नेता और इस वक्त केंद्रीय कृषि खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग से स्वतंत्र निर्देशक दिनेश दुबे जी से। आशा करते हैं इनके जीवन से जुड़ी हुई जो कहानी है जो प्रेरणादायक रहेगी आपके लिए और आप इससे सीख भी लेंगे और आपको पसंद भी आई होगी इनके जीवन से जुड़ी जो कहानी, जो कि एक उद्देश्य है, जो कि एक ज्ञान देती है कि संघर्ष करते रहना चाहिए। तो आज हमने Shaksiyat में आपको रूबरू करवाया बीजेपी के वरिष्ठ नेता और इस वक्त के केंद्रीय कृषि खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग में स्वतंत्र निर्देशक दिनेश दुबे जी से, जिन्होंने अपने जीवन की अनसुनी बातें बताई। उन्होंने बताया कि उन्होंने कितना संघर्ष किया है, अपने राजनीतिक सफर के बारे में भी बताया। उन्होंने ये भी बताया कि वो जेल यात्रा भी कर चुके हैं और साथ ही उन्होंने कोरोना काल में भी जनता के हित के लिए कई काम किए हैं। फिलहाल आज के Shaksiyat के इस कार्यक्रम में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नई Shaksiyat के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।